कक्षा नौ, क्षितिज पद्य भाग, पाठ एक, कबीर। बच्चों, आज हम कबीर दास जी के बारे में पढ़ेंगे। कबीर के जन्म और मृत्यु के बारे में अनेक किंवदंतियाँ प्रचलित है। किंवदंतियों से तात्पर्य है लोगों के द्वारा कही सुनी बातें। कहा जाता है कि सन तेरह सौ अट्ठानवे में काशी में उनका जन्म हुआ और सन 1518 के आसपास मगहर में देहांत। कबीर ने विधिवत शिक्षा नहीं पाई थी, परंतु सत्संग, पर्यटन तथा अनुभव से उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। सत्संग से तात्पर्य अच्छे लोगों की संगति में उठना बैठना, पर्यटन एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना या विहार करना। आगे देखो, भक्तिकालीन निर्गुण संत परंपरा के प्रमुख कवि कबीर की रचनाएं मुख्यतः कबीर ग्रंथावली में संग्रहित हैं, किंतु कबीर पंथ में उनकी रचनाओं का संग्रह बीचक ही प्रमाणिक माना जाता है। कुछ रचनाएं गुरु ग्रंथ साहब, सिखों का प्रमुख ग्रंथ है, में भी संकलित है। कबीर अत्यंत उदार, निर्भय तथा सदग्रस्त संत थे। राम और रहीम की एकता में विश्वास रखने वाले कबीर ने ईश्वर के नाम पर चलने वाले हर तरह के पाखंड, भेदभाव और कर्मकांड का खंडन किया। राम रहीम से तात्पर्य हिंदू और मुसलमान, हिंदू राम को मानते हैं, मुसलमान रहीम को। तो उन्होंने लोग बाग या जो समाज में उस समय लोग थे, जातिगत भेदभाव उनके अंदर थी, उन सबको इन्होंने उनका खंडन किया, विरोध किया और उन्हें एक सूत्र में पिरोने का कार्य किया कबीरदास जी ने। सभी धार्मिक पूजा पाठ कर्मकांड है, उन सबका इन्होंने विरोध किया, उन्हें ढोंग या पाखंड बताया। आगे देखो, उन्होंने अपने काव्य में धार्मिक और सामाजिक भेदभाव से मुक्त मनुष्य की कल्पना की। ईश्वर प्रेम, ज्ञान तथा वैराग्य, गुरु भक्ति, सत्संग और साधु महिमा के साथ आत्मबोध और जगत बोध की अभिव्यक्ति उनके काव्य में हुई है। कबीर की भाषा की सहजता ही, सहजता सरलता, कबीर की भाषा की सहजता ही उनकी काव्यात्मकता की शक्ति है।
जनभाषा के निकट होने के कारण उनकी काव्य भाषा में दार्शनिक चिंतन को सरल ढंग से व्यक्त करने की ताकत है। ये हो था अपना कवि परिचय। अब देखो पाठ परिचय। हम आते हैं। यहाँ संकलित साखियों में कबीर दास जी के जो बीजक वो ग्रंथ है, उसमें तीन तरह के पदों का समावेश है। साखी, शब्द और रामायणी। आपके पाठ के अंतर्गत साखियाँ हैं, उनकी कुछ और शब्द हैं। देखो, यहाँ संकलित साखियों में प्रेम का महत्व, संत के लक्षण, ज्ञान की महिमा, बाह्य का विरोध आदि भाव का उल्लेख हुआ है। पहले शब्द अर्थात पद, पहले शब्द में बाह्याडंबरों का विरोध एवं अपने ही भीतर की व्याप्त, अपने ही भीतर ईश्वर की व्याप्ति का संकेत है। उन्होंने बताया है कि बाह्याडंबर अर्थात पूजा पाठ ये सभी दिखावा है, उसका विरोध किया है और बताया है मनुष्यों की प्रत्येक प्राणी, प्रत्येक जीव की अंदर ही ईश्वर का वास है, निवास है। तो दूसरे शब्द में ज्ञान की आंधी के रूपक के सहारे ज्ञान के महत्व का वर्णन किया है। उन्होंने बताया है दूसरे शब्द में कि इस तरह जब व्यक्ति को एक सच्चा ज्ञान प्राप्त होता है तो उसके अंदर मूलभूत के क्या परिवर्तन आते हैं। कबीर कहते हैं कि ज्ञान की सहायता से मनुष्य अपनी दुर्बलताओं से मुक्त होता है।